यहीं पर अकबर को दफनाया गया था और आज भी कुछ लोग आते हैं यहाँ पे अंधविश्वास के चक्कर में यहाँ पे आके पूजा पाठ करते हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, बहुत से दूर लोग जो है दूर दूर से आते हैं।
और ये सारा एरिया आप देख सकते हैं दोस्तों, इसको बोलते हैं गोल्डन पैलेस, ठीक है। आप देख रहे होंगे अब भी जो है थोड़ा थोड़ा गोल्ड का जो है रंग इसके ऊपर चढ़ा हुआ है, लेकिन उस ज़माने में दोस्तों ये पूरा एरिया जो है आप देख सकते हैं गोल्डन।
हेलो दोस्तों, क्या हालचाल है। और आज मैं आपको दिखाऊंगा Agra में जलालुद्दीन Akbar का Maqbara. ये Maqbara किधर है? ये Maqbara है Agra में सिकंदरा एक जगह है, वहाँ पे इनका Maqbara है। और हम सभी ने इनके बारे में कहानी में सुना है, कहानी में पढ़ा है, लेकिन आज मैं आपको इनका Maqbara जो है वो दिखाऊंगा और उनके मकबरे से जुड़े कुछ रोचक इतिहास आपको दिखाऊंगा। तो इस मकबरे के अंदर आने से पहले आपको टिकट लेना होगा। इस मकबरे का जो टिकट है वो 25 रुपये का टिकट है और हम लोगों ने इसका टिकट ले लिया। अब हम लोग जो इसके अंदर जा रहे हैं और यहाँ पे काफ़ी सारे महल है, शीश महल है, कांच महल है। और ये एरिया जो है दोस्तों काफ़ी बड़ा एरिया, अगर आप लोग 2-2.5 घंटे भी घूमते हो तो भी पूरा नहीं घूम पाओगे। तो अब मैं आपको ज़्यादा लेट ना करते हुए इस मकबरे के अंदर लेके जाता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का न्यू ब्लॉग। ये जो है दोस्तों सारा ग्राउंड एरिया है, ठीक है, आप देख रहे होंगे। उसके ठीक पीछे ही वो टिकट मिलता है, ठीक है। और टिकट लेने के बाद हम लोग जो है ये यहाँ रास्ते हुए आते हुए अब जा रहे हैं। ये आप देख रहे होंगे ये मकबरे का एंट्री पॉइंट है। ये है सलामी दरवाज़ा। इसकी नक्काशी भी काफ़ी खूबसूरत नक्काशी है इसकी, आप देख सकते हैं। ये देखिए 4 इसकी मीनारें बनाई गई हैं, ये देखिए। और हम लोग जो है दोस्तों इसके अब इसके अंदर जा रहे हैं। तो ये है दोस्तों इसकी शाही एंट्री। शाही एंट्री इसको क्यों कहा जाता है? जब अकबर बादशाह के सैनिक जो हुआ करते थे और उनसे मिलने वाले जो दूसरे शहरों से लोग आते थे, तब इस एंट्री गेट से जाया करते थे। और इस एंट्री गेट को दोस्तों सलामी गेट कहा जाता है। सलामी गेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर जाने से पहले लोग जो है सिर झुका के जाया करते थे। जलालुद्दीन अकबर का इतना उस ज़माने में खौफ हुआ करता था।
दोस्तों अकबर की जो कब्र है वो इसके ठीक सामने ही आप देख रहे होंगे। सामने जो पहले काला अंधेरा सा दरवाज़ा हो रही है, उसके आप सीधे चले आओगे तो अकबर की कब्र दिखाई देगी। और इसका जो डिज़ाइन है, अगर आप लोग दिल्ली में रहते हो, दिल्ली में आपने लोगों ने हुमायूं का Maqbara देखा है तो इसका डिज़ाइन जो है उससे कुछ मिलता जुलता है। इसके ऊपर जो है वाइट कलर से, वाइट टाइलों से, वाइट संगमरमर से जो है डिज़ाइन कर रखा है। ये देख सकते हैं आप कितनी खूबसूरत तरीके से इसकी नक्काशी को इसको डिज़ाइन किया गया है। अब हम लोग जो है इसके अंदर जा रहे हैं।
और जब अकबर बादशाह इस रास्ते से जाया करते थे तब ऊपर खड़े हुए सेनापति जो हैं, सारे सैनिक जो है उनके लोग हुआ करते थे, वो उनके ऊपर फूल बरसाया करते थे।
और हम लोग जो है दोस्तों इस गेट के अंदर आ चुके हैं, ठीक है, वो है सलामी दरवाज़ा। और ये जो आप देख रहे हो इसको कहते हैं इलाही गेट। इलाही गेट क्यों कहा जाता है? इलाही गेट इसलिए कहा जाता है दोस्तों क्योंकि 1582 में अकबर बादशाह ने एक धर्म की स्थापना की। उस धर्म में सभी लोगों को जो है इज्जत दी जाती थी और इस वजह से इस गेट का नाम दिया गया है इलाही गेट। इसी वजह से इस गेट को बनवाया गया और इसका जो स्ट्रक्चर बनाया गया है इस्लामिक रीति रिवाज के हिसाब से बनाया गया है। आप देख सकते हैं इसकी जो मीनार है सफ़ेद संगे मरमर के पत्थर से इसको बनाया गया है। और मैं आपको जो है इसका जो Maqbara है वो सामने इसका Maqbara है, ठीक। और दोस्तों इसके ठीक सामने ही आप देख सकते हैं ये जो है शाही कुआं है। ये शाही कुआं कहलाया जाता था उस ज़माने में, लेकिन आज भी जो है इसके अंदर पानी हैगा और इस पानी को जो है इस्तेमाल किया जाता है यहाँ की साफ़ सफाई वगैरह में, पीने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। और इसके ठीक सामने ही ये आप देख सकते हैं ये जो है अस्तबल हुआ करता था, जो उनके घोड़े वगैरह हुआ करते थे, उनकी सेनाओं के घोड़े जो हुआ करते थे उनको यहाँ बांधा करता था। और ये सारा एरिया जो आप देख रहे हो वो 150 एकड़ में फैला हुआ एरिया है। अब मैं आपको दोस्तों वो जो आप देख रहे होंगे वहाँ पे जो है अकबर बादशाह की कब्र है, डमी कब्र है, मेन कब्र जो है वो उसके नीचे है। अब मैं आपको जो है दोस्तों उसके अंदर लेके चलता हूँ और वहाँ का व्यू दिखाता हूँ।
तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ वो एरिया जहाँ पे अकबर बादशाह ने उन जगहों को बनाया जिनके अनुसार हमें पता लगता है कि ये जो पूरा एरिया जो है, ये 150 एकड़ का जो एरिया है वो किसी एक धर्म के अनुसार नहीं बनाया गया। इसको जो है सभी धर्मों को देखते हुए इसका स्ट्रक्चर बनाया गया। आप देख सकते हैं ये जो एरिया देख रहे होंगे इसको बनाया गया है जैन धर्म के अनुसार और इसके ऊपर वाला एरिया है हिंदू धर्म के अनुसार। और इसको जो कहते हैं, जो आप देख रहे होंगे सफ़ेद संगमरमर में जो चमक रहे एरिया, उसको कहते हैं मून पैलेस। तो दोस्तों जलालुद्दीन अकबर ने ये जो पूरा आप एरिया देख रहे हो 150 एकड़ में एरिया जो बना हुआ है, ये सारा एरिया किसी एक धर्म को देखते हुए नहीं बनाया गया, इसको सभी धर्मों को अनुसार बनाया गया। और इसके ठीक नीचे जो आप देख सकते हैं जो छोटे छोटे मेहराब बने हुए उसको बोलते हैं दोस्तों हिंदू धर्म के अनुसार इसको बनाया गया था। और मैंने आपको दिखाया इलाही दरवाज़ा, इलाही गेट, उसको बनवाया था दोस्तों इस्लामिक धर्म के अनुसार। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब अकबर बादशाह की डेथ होने वाली थी तब उनने वसीयत करी कि जब भी मेरे रिश्तेदार अहलो अयाल मरे तब उनको भी यहीं पर दफनाया गया, मतलब पहले मेरी कब्र हो और मेरी कब्र के आसपास ही मेरे रिश्तेदारों की कब्र हो। अब मैं आपको दोस्तों उस स्ट्रक्चर के अंदर लेके चलता हूँ और उसकी कब्र दिखाता हूँ, आइए।
तो हम लोग जो है इस मकबरे के पास में पहुंच चुके हैं और आप देख सकते हैं बीच में जो है बादशाह अकबर की कब्र है और इसके ठीक आसपास ही ये कमरे बने हुए हैं। ये सारे कमरे इसलिए बनाए गए थे, मैंने आपको बताया था पहले भी, कि यहाँ पे उनके जो रिश्तेदार थे उनको यहाँ पे दफनाया जाए और बीच में जो है बादशाह अकबर की कब्र हो। लेकिन सन 1661 में बताया जाता है कि इसके ऊपर आक्रमण किया गया और इसको काफ़ी नुकसान पहुँचाया गया है।
और इस मकबरे के अंदर जाने से पहले दोस्तों आपको जो है जूते चप्पल जो है वो बाहर ही उतार देने होंगे, और क्योंकि इसके अंदर जो है कब्रें हैं, ठीक है। और मेन कब्र मैं आपको बताता हूँ कि जो होती है वो इसके नीचे ही होती है। यहाँ पे सिर्फ जो है डमी कब्र आपको देखने को मिल जाएगी। और ये सारा एरिया आप देख सकते हैं दोस्तों, इसको बोलते हैं गोल्डन पैलेस, ठीक है। आप देख रहे होंगे अब भी जो है थोड़ा थोड़ा गोल्ड का जो है रंग इसके ऊपर चढ़ा हुआ है, लेकिन उस ज़माने में दोस्तों ये पूरा एरिया जो है आप देख सकते हैं गोल्डन जो सोने का काम है वो इसके ऊपर हुआ हुआ था। तो जब अंग्रेज़ों ने हमला करा तो इसका जो सोना है वो जला कर दिया था, यहाँ पे आग लगा दी गई थी काफ़ी भयानक तरीके से, और इसका सारा सोना जो है वो पिघला कर वो लोग अपने साथ ले गए थे, ठीक है। और भरतपुर के जो जाट थे दोस्तों उस ज़माने में उन लोगों ने हमला करा और यहाँ पे जो सारा सोना था वो भी आकर ले गए थे। आप देख सकते हैं, ये देखिए, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए सारा सोने का जो है यहाँ पे काम हुआ हुआ है यहाँ पे, और ठीक अंदर जो है बादशाह अकबर की कब्र है।
और ये रास्ता जो जा रही है दोस्तों महान अकबर की कब्र की तरफ जा रही है, बिल्कुल एक गली सी जा रही है, आप देख सकते हैं बिल्कुल सन्नाटा है चारों तरफ, बिल्कुल एक गली सी जा रही है। अब हम लोग कब्र की तरफ जाते रह रहे हैं।
तो ये दोस्तों बादशाह अकबर की कब्र जो कि मेन कब्र है, और इसके ऊपर जो है वो Maqbara बना हुआ है। देखिए मैं जो हूँ मकबरे के ठीक अंदर हूँ, ठीक है। ये देख सकते हैं आप बादशाह अकबर की कब्र, ये देखिए। यहाँ पे दोस्तों बोलना मना है वो, इसलिए मैं जो है बहुत हल्के हल्के बात कर रहा हूँ। ये देखिए, तो मैं खड़ा हूँ दोस्तों बादशाह अकबर की कब्र के पास में। देखिए बहुत से कम लोगों ने इस जगह व्यू दिखाया था इसकी, जलालुद्दीन अकबर उनकी कब्र है ये। बादशाह अकबर की कब्र दिखाने के बाद दोस्तों मैं आपको उस जगह लेके आ चुका हूँ जहाँ पे जो है 40 कमरे बनाए गए थे, और उन्होंने वसीयत करी थी कि मेरे आसपास ही जो है इन कब्रों को मतलब रखा जाए, मतलब मेरे रिश्तेदार जो है उनकी कब्र को वहीं पर ही दफनाया जाए। ये सारे 40 कमरे बने हुए हैं यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप। और जहाँ पे मैं खड़ा हूँ दोस्तों यहाँ पे ये 40 कमरे हैं, और इसी जगह जो है भरतपुर के जाटों ने हमला किया था और इस जगह को काफ़ी नुकसान पहुँचाया था। और यहाँ पे जो सोना मैंने आपको दिखाया कि गोल्डन पैलेस है यहाँ पे, उसका भी जो सोना है वो लूट के ले गए थे यहाँ से।
तो दोस्तों इस मकबरे की जो शुरुआत है वो सन 1582 में हुई थी, ठीक है। और इस मकबरे को जो बनवाने में 3 से 4 साल का वक्त लग गया था और इसको बनवाने में जो कीमत आई थी वो 15 लाख इसकी कीमत आई थी। लगभग इसको जो है 15,000 मजदूरों ने मिलकर बनवाया था। और इस मकबरे को बनाते बनाते जो बादशाह अकबर थे उनकी डेथ हो गई थी। कहा जाता था उनकी जो डेथ हुई थी वो एक बीमारी थी पेचिश, उसके कारण उनकी डेथ हो गई थी। और इसके मकबरे का जो काम है बाकी का अधूरा काम उनके बेटे जहांगीर ने पूरा करा। जब भरतपुर के जाटों ने इस मकबरे के ऊपर हमला करा, इसके जो मकबरे के जो गेट हैं वो 4 गेट हैं, उनमें से ये जो आप देख रहे होंगे इस गेट के ऊपर उन जाटों ने हमला करा और इस गेट के जरिए वो इसके मकबरे के अंदर आए। और मैंने आपको दिखाया गोल्डन पैलेस, वहां का जो है सोना उन्होंने जलाकर लूट लिया। और उसके बाद दोस्तों जो कुछ भी बचा पुचा सोना था सन 1905 में जब अंग्रेजों का शासन आया उन्होंने यहाँ का सोना लूट लिया था। और दोस्तों एक खास बात और ये भी है कि बादशाह अकबर जो थे जलालुद्दीन अकबर, बहुत बहुत ही छोटी उम्र में उन्होंने ये राजपाट संभाला, क्योंकि उनके जो पिताजी थे मतलब फादर थे उनकी डेथ हो गई थी। 15 साल की उम्र में, बच्चों के खेलने की उम्र होती, लेकिन उन्होंने ये पूरी सल्तनत संभाल ली थी। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। मैंने आपको जलालुद्दीन अकबर से रिलेटेड काफ़ी जानकारी दी और उनकी कब्र दिखाई, बहुत से कम लोगों ने उनकी वीडियो दिखाई है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट व्लॉग में। अगला व्लॉग जो होगा दोस्तों जोधाबाई की जो कब्र है उनका जो Maqbara है उनका डालूंगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।